Hello everyone, this is SHIVANGI, welcome to SHIVclasses. Video में डिस्कस करने वाले करेंसी एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन के बीच का डिफरेंस विद एग्जांपल हम यहाँ समझेंगे। और NEERAJ PUBLICATION IGNOU help books पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट लेके आया है, तो सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में मेरे कूपन कोड SC2023 का इस्तेमाल करेंगे तो आपको और भी डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं करेंसी डेप्रिसिएशन से, ठीक है। ये डेप्रिसिएशन है बुल्ले अवमूल्यन, ठीक है, मुद्रा का अवमूल्यन हिंदी में, तो ये डेप्रिसिएशन वाला है, ठीक है। मैंने डेप लिख दिया है। तो डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, जब हमारी डोमेस्टिक करेंसी, डोमेस्टिक करेंसी कौन सी करेंसी के लाइक जिस देश में हम रहते हैं, हम इंडिया में रहते हैं तो यहाँ की करेंसी हमारे लिए कौन सी करेंसी, डोमेस्टिक। भाई डोमेस्टिक कंट्री हमारी कौन सी है, इंडिया, हम यहाँ रहते हैं। और बाकी सारी कंट्रीज़ हमारे लिए क्या है, फॉरेन कंट्रीज़ हैं। तो वहाँ की करेंसी फॉरेन करेंसी और हमारी करेंसी डोमेस्टिक करेंसी, ठीक है। घरेलू मुद्रा, भाई हम जिस देश में रहते हैं वो हमारे लिए घरेलू मुद्रा है, और बाकी सारी हमारे लिए आ, कौन सी वाली हो जाएंगी, विदेशी मुद्रा, ठीक है। तो अब बात करते हैं, आते हैं डेप्रिसिएशन पे, मुद्रा अवमूल्यन पे, कि जब डिक्रीज होती है हमारी जो डोमेस्टिक करेंसी है, जो हमारी डोमेस्टिक करेंसी क्या है, रुपीज़ है, किसके टर्म्स में, एक या एक से ज़्यादा फॉरेन करेंसी के टर्म्स में, लाइक डॉलर, ठीक है, हम डॉलर से कंपेयर करते हैं। तो जब तो इस केस में क्या होता है, डोमेस्टिक करेंसी हमारी लेस वैल्यूएबल हो जाती है, हमारी करेंसी की वैल्यू कम हो जाती है। मान लीजिए एक डॉलर राइज हो गया सिक्सटी टू सिक्सटी फोर, पहले एक डॉलर था सिक्सटी रुपीज़ का, ठीक है, अब एक डॉलर है सिक्सटी फोर का। तो ये आप सोचोगे इसमें तो प्राइस बढ़ रहा है कि पहले साठ रुपये था, अब चौंसठ रुपये हो गया है, बट ये हमारी करेंसी की वैल्यू घट रही है, हमारी बढ़ नहीं रही है, घट रही है। एक डॉलर पहले, एक डॉलर के लिए हमें पहले साठ रुपये देने पड़ रहे थे, अब एक डॉलर हमारे लिए चौंसठ रुपये, तो हमारी, उनके लिए हमारी चीज़ें सस्ती हो गई और हमारे लिए डॉलर जो हो गया महंगा हो गया, तो हमारी करेंसी क्या कर रही है यहाँ पे, डेप्रिशिएट कर रही है। क्लियर हुआ? एग्जाम्पल देख लेते हैं अभी इसका इफेक्ट क्या होता है करेंसी डेप्रिसिएशन के, एग्जाम्पल समझते हैं। भाई करेंसी डेप्रिसिएशन में क्या है कि जो डोमेस्टिक करेंसी है वो फॉरेन करेंसी के कंपैरिजन में, विदेशी मुद्रा कंपैरिजन में क्या हो रही है, गिर रही है उसकी वैल्यू। जो हमने एग्जाम्पल लिया है कि पहले एक डॉलर सिक्सटी था, ठीक है, एक यूनिट जो डॉलर की थी वो सिक्सटी रुपीज़ के बराबर थी, लेकिन अब वो सिक्सटी फोर डॉलर की हो गई है। इसका मतलब क्या है कि जो यूएस है, it means that more goods can be purchase from India in rupees. भाई एक डॉलर के लिए पहले वो इंडिया से साठ रुपये का सामान खरीद पा रहे थे, अब वो एक डॉलर से कितने रुपए का सामान खरीद पा रहे हैं, चौंसठ रुपये का। तो उनके लिए हमारा जो सामान है वो क्या हो गया, सस्ता हो गया, ठीक है। अब इससे करेंसी डेप्रिसिएशन के इससे क्या होगा, हमारे लिए एक पॉजिटिव इफेक्ट क्या है कि हमारे एक्सपोर्ट इंक्रीज होंगे, ठीक है, क्योंकि इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा सामान लोग खरीदेंगे। भाई अगर एक डॉलर क्या हो गया साठ रुपये का, अब यूएस में ज़्यादा जो है सामान जाएगा, वो तो इम्पोर्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारा तो एक्सपोर्ट इंक्रीज हो रहा है ना भाई, हमारे यहाँ से सामान वो ज़्यादा खरीद पा रहे हैं। पहले वो एक डॉलर के लिए साठ रुपये का सामान खरीदे, भाई एक डॉलर में वो चौंसठ रुपये का सामान खरीदेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आ, इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो इंक्रीज हो जाएगा किसके लिए, यूएस के लिए, ठीक है, क्योंकि अब एक्सपोर्ट क्या हो जाएगा उनके लिए, चीपर हो जाएगा, ठीक है। जो एक्सपोर्ट है भाई एज एक्सपोर्ट बिकम चीप जो है यहाँ पे सस्ता हो गया है। क्लियर हुआ? अब आते हैं नेक्स्ट, हमारा ये है हमारा करेंसी एप्रिसिएशन, ठीक है, ये क्या है हमारा करेंसी एप्रिसिएशन है। तो यहाँ पे हमारी जो डोमेस्टिक करेंसी उसकी वैल्यू इंक्रीज हो रही है, अप्रिशिएट कर रहे हैं हम, ठीक है। जैसे उसमें क्या था, एक डॉलर साठ से चौंसठ हुआ था, अब इसमें एक डॉलर चौंसठ से साठ रुपये हो गया। हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ रही है। पहले एक डॉलर में वो चौंसठ रुपये का सामान खरीद पा रहे थे, अब एक डॉलर साठ रुपये का सामान खरीद रहे हैं। इसका मतलब हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ रही है। क्लियर हुआ? जब हमारी वैल्यू दूसरे कंपैरिजन में क्या हो रही है, यहाँ पे बढ़ रही है। पहले एक डॉलर में चौंसठ रुपये का सामान, अब एक डॉलर में सिर्फ साठ रुपये का सामान, इसका मतलब क्या है, हमारी करेंसी महँगी हो रही है। तो यहाँ करेंसी हमारी क्या कर रही है, अप्रिशिएट कर रही है, मूल्य वृद्धि, ठीक है, हिंदी में क्या बोलते हैं, मूल्य वृद्धि बोलते हैं। तो यहाँ पे वही एग्जाम्पल भाई, अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है, more that more good can be purchase from the USA with same amount of rupees in dollars. अब हम यूएस से ज़्यादा से ज़्यादा सामान खरीद सकते हैं उसी अमाउंट में। एक डॉलर के लिए पहले हम चौंसठ रुपये दे रहे थे, अब एक डॉलर के हमें सिर्फ साठ रुपये देने हैं, ठीक है। तो हमारा जो इम्पोर्ट है वो बढ़ जाएगा, इंडिया का जो इम्पोर्ट है, ठीक है, कि यूएसए से जो इंडिया है वो इम्पोर्ट ज़्यादा करेगी, क्योंकि अमेरिकन गुड्स उसके लिए क्या हो गए हैं, सस्ते हो गए हैं। वहाँ पे यूएस के लिए जो था सस्ता हो गया था सामान, और यहाँ पे हमारे लिए सस्ता हो गया है सामान, ठीक है। तो क्लियर हुआ एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन के बीच का डिफरेंस। तो यहाँ पे टॉपिक खत्म होता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.